हम एक ऐसे दौर पे रह रहे हैं दोस्तों, हम एक ऐसे सिचुएशन में रह रहे हैं हिंदुस्तान में कि जहाँ अगर आप श्री नरेंद्र मोदी के वीडियो को अगर डिसलाइक करना चाहते हैं, आप नहीं कर रबींद्रनाथ टैगोर जो इतने बड़े हस्ती हैं, आप उनकी तरह दाढ़ी रखकर आप चीट करना चाह रहे हैं। क्यों? क्योंकि बंगाल इलेक्शन आ रहा है। बंगाल में राज करना चाहते हैं, आप नवरात्रि बोले, आप दशहरा बोले, आप दिवाली बोले, आप पुरानी ईद के बारे में बात किए, आपने दुर्गा पूजा के बारे में नहीं बोला। आपने बंगालियों का सेंटिमेंट को हर्ट। और दोस्तों, सबसे बड़ा झूठ हिंदुस्तान अगर कोई फेस कर रहा है तो वो हमारे हिंदू भाई हैं। हमारे हिंदू भाई से बड़ा धोखा किसी को नहीं मिल रहा है। ये वही देश है जब अंग्रेज यहाँ पर शासन करता था तो हिंदू सेफ था, जब प्रधानमंत्री, पहला प्रधानमंत्री हिंदू बना तब भी हिंदू सेफ था, जब हमारे वाइस प्रेसिडेंट मुसलमान बने तब भी हिंदू सेफ था। मगर आज जब पूरा देश चीफ मिनिस्टर से लेकर प्रधानमंत्री तक, प्रेसिडेंट तक, जब सब कोई हिंदू है, तब ये नरेंद्र मोदी की सरकार कहती है कि आज हिंदू हिंदुस्तान खतरे में। सलाम दोस्तों, मैं तौसीफ़ रहमान, आदाब, आप सबको मेरा प्रणाम, नमस्कार भी है और पूजा के इस शुभ अवसर में आप सभी को बहुत बहुत बधाई हो। अभी जो रात का वक्त है, साढ़े बारह पौने एक के करीब है, क्योंकि कल मैं हिंदुस्तान के बाहर भी जा रहा हूँ और मुजाहिद ने कहा कि एक बहुत जल्दी सा एक क्विक इंटरव्यू लेना है। मैंने कहा बिल्कुल आ जाओ, ले लेते हैं। मुझे इस बात से अभी आपत्ति ये हो रही है कि शाम को छः बजे हमारे जो प्रधानमंत्री हैं श्री नरेंद्र मोदी, वो हमारे नेशन को संबोधित करने के लिए आए थे। हमारे जो हिंदुस्तानी लोग हैं उनसे बात करने के लिए आए थे, संबोधित करने के लिए आए थे और उन्होंने किया। बहुत अच्छा लगा। उन्होंने कोरोना वायरस के ऊपर बात किया, कोरोना वायरस को अपडेट दिया, कोरोना वायरस में क्या क्या करना चाहिए, क्या क्या नहीं करना चाहिए। जो वो मार्च से झूठ बोलते हुए आ रहे हैं, वो आज भी उन्होंने वही झूठ बोला और इससे हमें आपत्ति नहीं, क्योंकि एक आदत सी हो गई है कि हिंदुस्तान में ये चलता हुआ आया है और यही चलन है। तो अब हमें मतलब नहीं, क्योंकि देखिए जब आपने कह दिया कि आपका देश आत्मनिर्भर हो चुका है और आप आत्मनिर्भर बनना चाहते हैं तो आप आत्मनिर्भर बन चुके हैं। मतलब सेल्फ रेजिलेंट कर लीजिए आप, अपने आप में जो भी कर सकते हैं आप खुद से करिएगा, किसी के भरोसे में नहीं, क्योंकि गवर्नमेंट आपको देने वाली है ठेंगा, आपको कुछ मिलने वाला नहीं, चाहे वो टैक्स से हो चाहे बेनिफिट से, जो भी हो। मसला यहाँ क्या हो रहा है कि हम एक ऐसे दौर पर रह रहे हैं दोस्तों, हम एक ऐसे सिचुएशन में रह रहे हैं हिंदुस्तान में कि जहाँ अगर आप श्री नरेंद्र मोदी के वीडियो को अगर डिसलाइक करना चाहते हैं आप नहीं कर पाएँगे। आप लाइक करना चाहते हैं, दोनों में ब्लिंक होगा, आप डिसलाइक करेंगे ब्लिंक करेगा, लाइक करेगा ब्लिंक करेगा, ठीक है। मगर वो लाइक और डिसलाइक, जैसे आप सब जानते हैं यूट्यूब में आता है ना, दस लाख लाइक है, एक लाख डिसलाइक है, किसी किसी इतने बड़े बड़े जो यूट्यूबर है, इन्फ्लुएंसर होते हैं, ठीक है, आप देखिएगा आपके आंख के सामने। और खास करके मैं अभी ये DKA से जो जो इंटरव्यू दे रहा हूं, हम लोग वो लिंक नीचे में डाल देंगे। मैं मुजाहिद से रिक्वेस्ट करता हूं कि वो लिंक डाले, जिस लिंक की मैं बात कर रहा हूं उस लिंक में आप जैसे जाएंगे और वो वीडियो देखने के बाद जब डिसलाइक टाइप करेंगे, डिसलाइक नहीं होगा, लाइक करेंगे लाइक नहीं होगा, वो सिर्फ ब्लिंक करेगा। तो बताना चाहता हूं कि लास्ट उनके स्पीच में ऐसा हुआ था कि जहां दस लाख डिसलाइक हो गया था पहली बार, उनके करियर में। अब जब ये 10 लाख डिसलाइक हुआ, बिल्कुल डर चुके थे, वो भय आ गया था उनके दिल में, ताकि लोग समझ चुके थे कि उनकी चाल क्या, उनकी बर्बादी क्या और कैसे वो हिंदुस्तान को नीचा कर दिए हैं, लोग को समझ में आ गया था। मगर अब जब वो आज छह बजे संबोधित कर रहे थे, उनको इस बात का डर था कि मेरा वीडियो कहीं डिसलाइक ना हो जाए। और दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूँ, साढ़े चार लाख डिसलाइक ऑलरेडी हो चुका था। और मैं अपने दिल से नहीं कह रहा हूँ, डेली हंट का लिंक वो भी मैं ऐड कर दूँगा उसके नीचे में, और जो वीडियो के बारे में बात कर रहा हूँ वो भी ऐड कर दूँगा। साढ़े चार लाख डिसलाइक होने के बाद यूट्यूब वालों ने भाजपा वालों के साथ मिलकर वो डिसलाइक बटन को डिसेबल कर दिया। मतलब आप चाहें या ना चाहे वो वीडियो आपको देखना पड़ेगा, आप आपको अच्छा लगे या खराब लगे, आप अपना जो जाहिर करना चाहते हैं, ठीक है, आप वो जाहिर नहीं कर पाएँगे। सो ये हो गया। और अब देखिए, अभी आप बात करते हैं, आप रविंद्रनाथ टैगोर जो इतने बड़े हस्ती हैं, आप उनकी तरह दाढ़ी रखकर आप चीट करना चाह रहे हैं। क्यों? क्योंकि बंगाल इलेक्शन आ रहा है। आपने कहा कश्मीर में मैं पैदा हुआ, मैं यहाँ पैदा हुआ, मैं कहाँ कहाँ पैदा हुआ मुझे नहीं पता। हर जगह आप हमेशा बचपन से जाते थे, हर जगह आप जाते थे। आपने झारखंड के बारे में यही बोला, आपने कश्मीर के बारे में यही बोला, आपने दिल्ली, बॉम्बे, महाराष्ट्र सब के बारे में आपने यही बोला कि ये जगह मेरे से बहुत करीब है। तो अगर आप ये कहते हैं कि बॉम्बे आपसे करीब है तो क्या हिंदुस्तान आपसे करीब नहीं? आपको ये बोलना चाहिए कि हिंदुस्तान आपके बहुत करीब है, क्योंकि आप एक फ़कीर आदमी थे, आप जंगल जाते थे, उसमें आप यूएस भी चले गए, वो फोटो भी मेरे पास है, उसमें भी हम लोग उसको हाईलाइट कर देंगे। आपके गरीबी में आप यूएस गए थे जहां आपको वीज़ा रिजेक्ट कर दिया गया था। एनीवेज, बात यह आती है कि जब आप एंड में, जब आपके छह मिनट का इंटरव्यू खत्म होने वाला था, आपने एंड में बोला सारी त्योहारों का नाम लिया और आपने इस बार ईद, ईद की भी बधाई दी, जो बाद मुहर्रम या हुसैन जिसको हम कहते हैं, वो ईद हो चुका, बकरीद हो चुका, आपने कभी विश नहीं किया था। लॉकडाउन के वक्त में जब रमजान के बीच में जब आप आए थे, आपने कभी ईद के बारे में विश नहीं किया था। आप बंगाल में राज करना चाहते हैं, आप नवरात्रि बोले, आप दशहरा बोले, आप दिवाली बोले, आप पुरानी ईद के बारे में भी बात किए, आपने दुर्गा पूजा के बारे में नहीं बोला। आपने बंगालियों का सेंटिमेंट को हर्ट किया है और ये आप ये हमेशा करते हुए आते हैं, यही आपका नेचर है। आप बंगाल में बंगाली और मुसलमान और हिंदू में आप डिवाइड करना चाहते हैं। आपने पूरे हिंदुस्तान में डिवाइड किया हिंदू मुसलमान, अब आप बंगाल में करना चाहते हैं बंगाली, हिंदू और मुसलमान। मगर मैं आपको बताना चाहता हूं, इसमें कितना बड़ा जूता लगेगा आपके पूरे पार्टी को, आपको शायद ये नहीं पता, क्योंकि आप बड़े हैं मुझसे, तो इसलिए मैं आपसे नहीं कहना चाहता कि आपके मुंह में जूता लगेगा, मगर आपके पार्टी को बहुत बड़ा जूता लगेगा, क्योंकि आप तीन भाग करना चाहते हैं बंगाल में, और ये कभी भी मुमकिन नहीं होने वाला। आपने दुर्गा पूजा विश भी नहीं किया। हमारा दुर्गा पूजा सबसे बड़ा त्यौहार होता है। अगर आप कल्चर वैसे आएंगे हिंदुस्तान में, मैं एक मुसलमान हूँ, अगर आप शरिया दौर पे आएंगे मेरी रिलीजन फिर अलग हो गई, ठीक है, मगर अगर आप कल्चरल वे से आए आएंगे, मैं एक बंगाली हूँ।
मैं एक बंगाली हूँ और मेरे लिए दुर्गा पूजा बहुत मायने रखता है। दुर्गा पूजा परफॉर्म करना और दुर्गा पूजा सेलिब्रेट करने में बहुत फर्क है, याद रखिएगा। मैं अपने मुसलमान भाई को जब बताना चाहता हूं कि आप कंफ्यूज मत होइएगा कि हम दुर्गा पूजा कैसे बनाएं। नहीं, मैं नहीं कहता हूं कि आप जाके आरती उतारिए, मैं नहीं कहता हूं आप हाथ में थाली लगा लीजिए, टीका लगा लीजिए, नहीं, करने की जरूरत नहीं है। मगर एज अ कल्चरल फेस्टिवल अगर आप रास्ते में बाहर निकलते हैं लाइटनिंग देखने के लिए, ये खराब बात नहीं है। आपको मैं भोग खाने नहीं कह रहा हूं कि आपको जाके वहां पर भोग खाना है। अगर एक मुसलमान दुर्गा पूजा देखने निकलता है तो वो देख सकता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, अनटिल अनलेस जाके वो दुर्गा पूजा में आरती उतार रहा है। तो नरेंद्र मोदी जी, मैं आपको ये साफ साफ कहना चाहता हूं कि आप मार्च से लेके सितंबर अक्टूबर जो अभी आ चुका है, आपने सिर्फ और सिर्फ झूठ बोला, आपने लोगों के हित पे झूठ बोला, आपने अपने लिए झूठ बोला, आपने अपने पार्टी को झूठ बोला। और दोस्तों, सबसे बड़ा झूठ हिंदुस्तान अगर कोई फेस कर रहा है तो वो हमारे हिंदू भाई हैं। हमारे हिंदू भाई से बड़ा धोखा किसी को नहीं मिल रहा है। ये वही देश है जब अंग्रेज यहां पर शासन करता था तो हिंदू सेफ था, जब प्रधानमंत्री, पहला प्रधानमंत्री हिंदू बना तब भी हिंदू सेफ था, जब हमारे वाइस प्रेसिडेंट मुसलमान बने तब भी हिंदू सेफ था। मगर आज जब पूरा देश चीफ मिनिस्टर से लेकर प्रधानमंत्री तक, प्रेसिडेंट तक, जब सब कोई हिंदू है, तब ये नरेंद्र मोदी की सरकार कहती है कि आज हिंदू हिंदुस्तान खतरे में। तो ये कैसे करना नहीं करना वो आप समझेंगे। आपको याद होगा मेरा दूसरा वीडियो भी बहुत वायरल हुआ था, मैंने कहा था कि दो कुत्ते कौन हैं वो ज़रूर ढूंढिएगा। उस कुएं से कैसे निकाल के आपको उस पानी को पाक साफ करना है, उस पानी को पवित्र करना है, कैसे करिएगा वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। उस दो कुत्ते को मैं आज भी ढूंढ रहा हूं, आप भी ढूंढिए और जैसा हो सके उसको निकालिए, ताकि हमारी जो गंगा जमुना की तहजीब है वो बरकरार रहे। दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।